Hello guys, welcome to my YouTube channel. Guys ये हमारा WC MCQ का फॉर aktu Part 13 है, ठीक है। इसमें मैं आपको diversity technique से रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट और जो क्वेश्चन है वो बताऊंगी। Okay, so let's start guys. देखिए, ये मैं आपको शॉर्ट में बस ये आपको diversity technique का कॉन्सेप्ट बता देती हूँ, जिससे आपको क्या होगा कि आसानी होगी आपके क्वेश्चंस को समझने में, ठीक है। सो गाइज, आप diversity technique के बारे में देखिए, डाइवर्सिटी क्या होता है, एक वे होता है to protect against deep fade. आपको पता है कि जैसे कोई भी सिग्नल होता है जब वो ट्रैवल करता है तो उसमें फेडिंग प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो उसी फेड को फेड से प्रोटेक्ट करने के लिए हम diversity technique का यूज़ करते हैं। इसको यूज़ करने का जो इसका की पाथ होता है वो क्या होता है कि हम एक मल्टीपाथ चैनल इसमें क्रिएट करते हैं, ठीक है, और branches that have uncorrelated fading. Guys, हम करते क्या हैं एक्चुअली में इसमें कि जो हम सिग्नल्स होते हैं, ठीक है, उनको आ, कई चैनल से पास करते हैं, ठीक है। उससे क्या मतलब हर जगह डिफरेंट डिफरेंट पाथ से आ रही जो चैनल सिग्नल्स उनको रिसीव करते हैं, यानी उनको और डिफरेंट डिफरेंट पाथ से ट्रांसमिट करते हैं। उससे क्या होता है कि मान लीजिए कि अगर एक सिग्नल में बहुत ज़्यादा फेडिंग हो भी गई तो ज़रूरी तो नहीं ना कि आपके सारे सिग्नल में फेडिंग हो जाएगी, कोई तो ऐसा सिग्नल होगा जिसमें फेडिंग कम हुई होगी ताकि हम अपने ओरिजिनल सिग्नल को डिसाइड कर पाए। तो यही diversity technique का मेन एम होता है गाइस, एकदम सीधा साधा इसका मेन एम यही होता है कि जो डिफरेंट मल्टीपाथ यानी मल्टीपाथ से जो चैनल्स आ रहे होते हैं उन सबको अलग अलग आप पूरा का पूरा वो कर लो, ठीक है, रिसीव कर लो, एंड कोई तो सिग्नल ऐसा होगा जिसमें फेडिंग कम हुई होगी, ठीक है, तो उसी से फिर अपना ओरिजिनल सिग्नल को डिसाइड करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा इसका मेन कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। डाइवर्सिटी रिक्वायर आपका ये इसका क्वेश्चन है कि आपका डाइवर्सिटी जो होती है उससे ट्रेनिंग सीक्वेंस की जरूरत होती है। तो गाइज ये क्वेश्चन, ये आपका जो क्वेश्चन है इसका ऑप्शन पूछा है कि आपका ट्रू होगा कि फॉल्स होगा, तो गाइज ये फॉल्स होगा। इक्वलाइजेशन की तरह इसमें नहीं होता, ठीक है। डाइवर्सिटी में कोई भी ट्रेनिंग सीक्वेंस की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। And diversity is a powerful communication receiver technique होती है जो प्रोवाइड, ये आप याद रखिएगा एक रिसीवर की टेक्निक होती है जो प्रोवाइड करती है wireless link improvement at a relatively low cost. काफ़ी लो कॉस्ट पे ये इम्प्रूवमेंट हमें प्रोवाइड करती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू क्या है, diversity decision are made by. Diversity का जो डिसीजन होता है वो रिसीवर उसको मैड करता है। मैंने अभी भी बताया कि रिसीवर पे ये टेक्निक अप्लाई की जाती है और रिवर्स रिसीवर ही आपका डिसीजन इसमें लेता है कि आपको इसमें से कौन से सिग्नल को चूज़ करना है, ठीक है। In a virtual all application diversity decision are made by the receiver and are known to the transmitter, ठीक है। Diversity exploit the random nature of the radio propagation by finding independent signal paths for communication, ठीक है। इसमें वही हम करते हैं जो भी हमारा uh, जितने भी uh, मतलब मान लो कि आपका सिग्नल है कई सारे पाथ से आपने यहाँ से ट्रांसमिट किया, अब वो रिफ्लेक्शन होने के कारण कई सारे पाथ में कई सारे पाथ से रिसीवर पर पहुंचा है, तो रिसीवर सारे सिग्नल को अलग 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 इंडिविजुअली कलेक्ट करेगा एंड फिर उसके बाद उसमें से डिटरमाइन करेगा किसको कौन से सिग्नल से इसे ओरिजिनल सिग्नल रिट्राइव करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या आपका कि small scale fade are characterise by, तो आपकी जो स्मॉल स्केल फेड होती है वो कैरेक्टराइज होती है स्मॉल एम्पलीट्यूड फ्लक्चुएशन से। आपका जो भी स्मॉल स्केल फेड होता है उसमें जो फ्लक्चुएशन होता है वो स्मॉल, उसमें स्मॉल एम्पलीट्यूड फ्लक्चुएशन होता है, ठीक है। Small scale fade are characterise by deep and rapid fluctuation, ठीक है।
स्मॉल एम्पलीट्यूड फ्लक्चुएशन, लेकिन जो फ्लक्चुएशन होता है डीप होता है और रैपिड, रैपिड होता है, ठीक है, रैपिड होता है। They occurs as a mobile system moves over distance of just a few wavelength, कुछ दूरी, कुछ वेवलेंथ पे ही इसमें क्या होता है, जो आप वो मोबाइल सिस्टम होता है मूव होता है। And this fade are cause by multiple reflection from the surrounding in the vicinity of the mobile. Mobile की जो विसिनिटी में जो भी सराउंडिंग्स है उससे कई सारे रिफ्लेक्शन होते हैं जिसके कारण आपका स्मॉल स्केल फेड होता है, ठीक है। ये कुछ, कुछ दूरी के लिए होता है, कुछ वेवलेंथ के लिए होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है आपका कि dash is the use to prevent deep fade for rapidly varying channel. तो गाइज आपको पता है कि इसमें, इसमें uh, जो ये जो क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा है इसमें, ठीक है, इसका ऑप्शन डी होगा गाइस। यह आपको पता होना चाहिए कि जो माइक्रोस्कोपिक diversity technique होती है, ठीक है, ये यूज़ की जाती है प्रिवेंट करने के लिए डिप फेड। डिप फेड के अगेंस्ट अगर हमको प्रिवेंट करना है तो हम माइक्रोस्कोपिक diversity technique का यूज़ करते हैं। In order to prevent deep fades from occurring, microscopic diversity technique can exploit the rapidly changing signal. जो भी रैपिडली चेंजिंग होता है सिग्नल में उसको वो एक्सप्लॉइट कर देता है, ठीक है। And by selecting the best signal at all time the receiver can mitigate mitigate small scale fade effect, ठीक है। जो स्मॉल स्केल फेड इफेक्ट होता है, यानी डिप फेड जो इफेक्ट होता है उसको वो मिटिगेट कर देता है आपके जो भी रिसीवर पर सिग्नल आ रहा है उसमें से बेस्ट सिग्नल को चूज़ करके, ठीक है। तो आप इसके लिए कौन सी, आप याद रखना कि डिप फेड की कंडीशन में या स्मॉल स्केल फेड की कंडीशन में कौन सी डाइवर्सिटी यूज़ करते हैं, microscopic diversity technique. Question number five है कि large scale fading can be mitigated with the help of. तो लार्ज स्केल जो होती है गाइस वो आपकी मैक्रोस्कोपिक diversity technique के द्वारा मिटिगेट की जाती है, ठीक है। It is done by selecting a base station which is not shadowed when other are, ठीक है। The mobile can improve substantially the average signal to noise ratio, ठीक है। इसमें हम uh, सबसे जो हमारा वो बेस स्टेशन चूज़ करते हैं जिसमें शैडो जो होती है नहीं होती है, बाकी जबकि बाकी बेस स्टेशन में शैडो ही रहती है, ठीक है। और जो मोबाइल होता है वो इंप्रूव करता है सबसे, और इससे क्या होता है जो एवरेज सिग्नल टू नॉइज रेशियो होता है वो इंप्रूव हो जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, space diversity also known as. Space diversity को गाइस हम एंटीना डाइवर्सिटी भी कहते हैं। आ, इसमें क्या होता है कि एक पॉपुलर फॉर्म ऑफ डाइवर्सिटी होती है ये जो कि वायरलेस कम्युनिकेशन में यूज़ की जाती है। सिग्नल जो होता है रिसीव होता है फ्रॉम स्पेशली सेपरेट। इसमें क्या होता है कि कई एंटीना जो एक स्पेशली सेपरेटेड होता है, ठीक है, और उनसे हम सिग्नल्स को अलग अलग कलेक्ट करते हैं, ठीक है। And receive from the specially separated antenna on a mobile would have essentially uncorrelated envelope for antenna separation, ठीक है। और वो सब जो होते हैं आपस में एक दूसरे से अनकोरिलेटेड होते हैं, ठीक है। फिर उनको हम कोरिलेटर से पास करते हैं एंड देन उसके बाद हम डिसाइड करते हैं कि जो जिसकी भी स्ट्रेंथ सबसे अच्छी होगी हम उसी सिग्नल को अपना रिसीवर में फिर सेंड कर देते हैं, ठीक है। रिसीवर पे जब ये सिग्नल पहुंचते हैं तो इसको डिफरेंट डिफरेंट कोरिलेटर से पास कराया जाता है और फिर इसके जिस जिसकी सिग्नल सबसे स्ट्रेंथ अच्छी होती है उसी के उससे हम क्या करते हैं अपना ओरिजिनल मैसेज सिग्नल को डिफाइन कर लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, which of the following is not a category of space diversity technique. तो इसमें पूछा कि स्पेस diversity technique का इसमें से कौन सा कैटेगरी नहीं होगा। तो गाइज इसमें जो बी नंबर है time diversity, space diversity, time diversity दोनों अलग अलग वो है, अलग अलग टेक्निक है, ठीक है। स्पेस डाइवर्सिटी में आपकी सिलेक्शन, फीडबैक और इक्वल गेन डाइवर्सिटी आती है, बट टाइम डाइवर्सिटी एक अलग ही पूरा का पूरा मेथड है, ठीक है।
Space diversity reception method can be classified into four category. Four category क्या क्या है आपकी? Selection diversity, feedback diversity, maximum ratio, maximal ratio combining diversity and equal gain diversity, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट क्या है कि in selection diversity the gain of each diversity branch provides different S N R, ठीक है। ये बात इसमें फॉल्स है। Selection diversity uses M demodulator to provide M different diversity branches and their gain is adjusted to provide the same average S N R for each branch, ठीक है। उनके गेन को इस तरह से प्रोवाइड किया जाता है गाइस कि आपका जो भी, जैसे कि आपने M demodulator demodulator receiver side पे लगाओगे तो उससे गेन इस तरह से प्रोवाइड किया जाता है कि आपका सबसे जो एस एन आर है, एवरेज एस एन आर, वो आपका सेम जनरेट हो, ठीक है। यानी उन सबका average S N R same generate हो, डिफरेंट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका इसलिए ऑप्शन आपका फॉल्स होगा। नाइन आपका है polarization diversity uses dash as the diversity element. तो पोलराइजेशन डाइवर्सिटी जो होता है आपका वो रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट को यूज़ करता है एज अ डाइवर्सिटी एलिमेंट, ठीक है। इसमें हम रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट का यूज़ करते हैं। Decorrelation of the signal in each polarization is caused by multiple reflection in the channel between mobile and the base station antenna, ठीक है। इसमें डी कोरिलेशन किया जाता है सिग्नल का हर एक पोलराइजेशन पे and reflection coefficient for each polarization is different, सबका रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट डिफरेंट होता है, which results in different amplitude and phase of phase for each reflection. और इसी कारण इसमें हर एक रिफ्लेक्शन में जो आपका एम्पलीट्यूड होता है और फेज होता है वो डिफरेंट होता है, ठीक है। तो आप इसमें याद रखना पोलराइजेशन डाइवर्सिटी में हम रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट का यूज़ करते हैं, ठीक है, as a diversity element. Question number ten क्या है guys, which of the factor does not determine the correlation coefficient. तो इसमें से जो आपका कोरिलेशन कोफिशिएंट को जो डिफाइन डिफाइन डिटरमाइन नहीं करता है वो आपका कोहेरेंस टाइम। कोहेरेंस टाइम जो होता है आपका कोरिलेशन कोफिशिएंट नहीं डिफाइन डिटरमाइन करता है। The correlation coefficient determine by three factor, polarization angle, offset angle from the main beam direction of the diversity antenna and the cross polarization discrimination. The correlation coefficient generally becomes higher as offset angle becomes larger. जैसे ही आपका ऑफसेट एंगल लार्ज हो जाता है वैसे आपका कोरिलेशन कोफिशिएंट भी हाई हो जाता है, ठीक है। और इसको डिटरमाइन करने के लिए तीन फैक्टर हैं, पोलराइजेशन एंगल है, ऑफसेट एंगल जो आपकी main beam of main beam direction of diversity antenna, diversity antenna के मेन बीम का जो ऑफसेट एंगल होता है वो, और क्रॉस पोलराइजेशन डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है गाइस आपका frequency diversity is implemented by transmitting information on more than one, ठीक है, कैरियर फ्रिक्वेंसी, ठीक है। फ्रिक्वेंसी डाइवर्सिटी क्या होती है कि इंप्लीमेंटेड क्या होती है, ट्रांसमिट कर इन्फॉर्मेशन को हम ट्रांसमिट करते हैं on more than one carrier frequency, एक से ज़्यादा कैरियर फ्रिक्वेंसी पे हम जो हमारा सिग्नल होता है उसको हम मॉडुलेट करके देन ट्रांसमिट करते हैं। इससे क्या होंगे, हमारे कई सारे एक ही हमारा जो सेम सिग्नल है वो कई पाथ के थ्रू जाएगा, या फिर यूँ कह दीजिए कई फ्रिक्वेंसी बैंड में वो जाएगा, ठीक है। तो आपको पता ही है, ऐसे मल्टीपाथ क्रिएट करना ही हमारा डाइवर्सिटी का मेन एम होता है कि वो मल्टीपाथ को क्रिएट करके फेडिंग जो होती है कि सिग्नल अगर मान लीजिए कि आप सिर्फ एक सिग्नल ट्रांसमिट करते हो उसमें फेडिंग हो सकती है ना, तो मेन एम इसका क्या होता है कि आप कई सारे सिग-, एक ही सिग्नल को कई सारे फॉर्म में भेज दो। अब अगर आप फ्रिक्वेंसी डाइवर्सिटी का यूज़ करते हो आप क्या करोगे, उसके एक ही सिग्नल को कई सारे फ्रिक्वेंसी चैनल पे मॉडुलेट करके भेजोगे, तो ऐसा तो नहीं होगा ना कि हर फ्रिक्वेंसी चैनल पे वो उसमें फेडिंग अकर हो जाएगी, कहीं तो ऐसा होगा, कोई तो चैनल ऐसा होगा जहाँ पे फेडिंग नहीं अकर होगी, ठीक है। तो मेन एम इसका मल्टीपाथ को क्रिएट करना होता है, क्रिएट करके फेडिंग इफेक्ट को रिड्यूस करना होता है, ठीक है गाइस। सो अब आपका क्या है इसमें ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन क्या है, frequency diversity uses, frequency diversity आपका क्या यूज़ करता है, coherence bandwidth as a diversity element. ये भी आप याद रखना कि फ्रिक्वेंसी डाइवर्सिटी में आपका कोहेरेंस बैंडविड्थ आपकी डाइवर्सिटी एलिमेंट होती है, जैसे कि अभी आपने पीछे के देखा था रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट थी, वैसे यहाँ पर फ्रिक्वेंसी डाइवर्सिटी में कोहेरेंस बैंडविड्थ जो होती है आपकी डाइवर्सिटी एलिमेंट की तरह वर्क करती है, याद रखिएगा गाइस इसे, ठीक है। The rationale behind the frequency diversity is that frequency separate frequency separated by more than the by more than the coherence bandwidth of the channel will be uncorrelated, ठीक है। Thus they will not experience the same fade. इसमें क्या होता है कि अगर आपकी जो फ्रिक्वेंसीज है वो कोहेरेंस बैंडविड्थ से ज़्यादा मतलब बैंडविड्थ पर अगर सेपरेटेड तो वो सारे क्या हो जाएंगे, आपके चैनल अनकोरिलेटेड हो जाएंगे, जिसके कारण क्या होगा वो लोग सेम फेड नहीं। अगर हाँ गाइस एक चीज़ याद रखिएगा कि अगर आपका मान लीजिए कोई चीज़ को रिलेटेड है तो फेडिंग भी उसमें सेम होगी, लेकिन अगर कोई दो चीज़ अनकोरिलेटेड तो उसमें फेडिंग क्या होगी, डिफरेंट होगी। जैसे यहाँ पे चैनल अगर अनकोरिलेटेड है तो उसमें फेडिंग डिफरेंट होगी, ठीक है। और हमें ऐसा ही चाहिए कि दोनों में फेडिंग सेम नहीं, अगर फेडिंग सेम है तो फिर हमारे उसको मल्टीपाथ में करने का कोई मतलब नहीं है। हमें ऐसा करना है कि अगर एक में ज़्यादा फेडिंग हो रही तो दूसरे में कम फेडिंग हो, ठीक है। हमें चाहिए एटलीस्ट कोई एक ऐसा सिग्नल चाहिए जिसमें फेडिंग कम हो, ताकि हम अपने जो भी है जो ओरिजिनल मैसेज है उसको हम डिटेक्ट कर पाएँ, ठीक है। तो इसीलिए और अनकोरिलेटेड बनाने के लिए हम क्या करते हैं कि जो फ्रिक्वेंसीज होती हैं गाइस, जो हम मान लीजिए कई सारी फ्रिक्वेंसी यूज़ कर रहे हैं तो उनके बीच में एक डिस्टेंस, एक गैप भी तो होता होगा ना, वो गैप हमारा कोहेरेंस बैंडविड्थ से ज़्यादा होता है, ठीक है। थर्टी नंबर क्वेश्चन क्या है कि frequency diversity is good for low traffic condition. तो गाइज ये फॉल्स है, frequency diversity is not good for good for low traffic condition. This technique has advantage that is that it not only require spare bandwidth but also require that there may there be as many receiver as there are channel used for frequency diversity. However, for critical traffic the expenses may be justified. ठीक है, तो ये आपका लो ट्रैफिक के लिए आपका डाइवर्सिटी टेक्निक, क्योंकि इसमें कई सारे हम क्या करते हैं, अब लो ट्रैफिक के यूज़ कर लो तो कोई मतलब नहीं है ना, क्योंकि आपको उतने सारे रिसीवर पे उतने सारे आप जब यहाँ पे रिसीवर है तो वहाँ पे आपको कई सारे रिसीवर यूज़ करने पड़ते हैं ना, हर एक हर एक सिग्नल के लिए आपको कई सारे रिसीवर, मतलब इंडिविजुअल सिग्नल के लिए इंडिविजुअल रिसीवर यूज़ होता है, तो फिर उससे आपकी कॉस्ट हाई हो जाएगी, तो उसको लो लो ट्रैफिक पे यूज़ करने का कोई मतलब नहीं है। जहाँ पे हाई ट्रैफिक आप वहाँ पे यूज़ करोगे तो आपको बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है कि time diversity repeatedly transmit information at time spacing that exceed coherence time, ठीक है। इसमें जैसे वहाँ पे कोहेरेंस बैंडविड्थ था दोनों के बीच में गैप, वैसे यहाँ पे कोहेरेंस टाइम होता है, ठीक है, जिससे क्या होता है कि यहाँ पे भी ये आपके अनकोरिलेटेड हो जाते हैं, ठीक है। Time diversity repeated transmit information, trans आपके जो इन्फॉर्मेशन है उसको रिपीटेडली ट्रांसमिट करती है, ठीक है, किस टाइम स्पेसिंग पे, कोहेरेंस टाइम स्पेसिंग से ज़्यादा टाइम पे, यानी अभी उसने ट्रांसमिट किया तो अब जितना भी हमारा कोहेरेंस टाइम होता है उससे कुछ और समय आप बढ़ा के, मतलब कुछ और समय आप रुक के तब आप दूसरा सिग्नल ट्रांसमिट करोगे, ठीक है। तो time diversity repeated transmit signal Transmit information at time spacing that exceed coherence time of the channel. Channel का कोहेरेंस टाइम होना चाहिए, याद रखिएगा। Thus multiple repetition of the signal will be receive with independent fading. मैंने आपको पहले ही बताया कि हमको सिग्नल को अनकोरिलेटेड करना है। अनकोरिलेटेड में फ्रिक्वेंसी में जैसे आप कोहेरेंस बैंडविड्थ से ज़्यादा गैप उसमें रखते थे, वैसे यहाँ टाइम में भी जो स्पेसिंग होगी वो कोहेरेंस टाइम से ज़्यादा रखोगे ताकि सिग्नल अनकोरिलेटेड हो, ठीक है। फेडिंग उसमें अनको अनकोरिलेटेड होगा तभी दोनों में फेडिंग डिफरेंट होगी, ठीक है। और इसी तरह हम क्या करते हैं इसमें ये डाइवर्सिटी को प्रोवाइड करता है और आपका इसमें फेडिंग को रिड्यूस किया था, ठीक है। अब फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन क्या है, in maximum ratio combining the output S N R is equal to, आपका जो आउटपुट एस एन आर होता है वो सम ऑफ इंडिविजुअल, जितने भी आपके इंडिविजुअल सिग्नल्स हैं उन सबका जो एस एस एन आर होता है उन सबका जो सम होता है वही आपका मैक्सिमल रेशियो कंबाइनिंग, इसके नाम से पता चल रहा है मैक्सिमल रेशियो कंबाइनिंग, यानी सारे एस एन आर को कंबाइन करके जो आपका फाइनल एक एस एन आर होता है वही आपका फाइनल आपका आउटपुट होता है। Maximum ratio combining produces an output S N R equal to sum of the individual S N R, thus it has the advantage of producing an output with an acceptable S N R event, ठीक है। सो गाइज diversity पे हमारे ये क्वेश्चन एंड हो गए। अब आपको मेरे वीडियो अगर अच्छे लग रहे हो और आपको कंटेंट सही मिल रहा हो तो आप प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मेरे चैनल को। गाइज प्लीज़ लाइक कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, ठीक है। आ, अगर आपको pdf की नीड हो तो आप मेरे को कांटेक्ट कर सकते हो। बाकी वीडियो मैं सारे अपलोड कर दूँगी, डोंट वरी। मेरे पास टोटल मेरे आ, इसके ट्वेंटी फाइव पी पी टी से मैं सारे के सारे अपलोड कर दूँगी, आप उसके लिए परेशान मत होना, ठीक है। आपको मन करे तो आप ले सकते हो pdf, आपको नहीं मन करे तो आप मत लो, ठीक है। लेकिन वीडियोज़ मैं सारे अपलोड कर दूँगी। But guys you have to share, please share this video to more more and more students if you think is it is helpful, ठीक है। अगर आपको लगता है ये हेल्पफुल है, नहीं इट्स हेल्पफुल, तो प्लीज़ प्लीज़ गाइज आप इसे शेयर ज़रूर करना, प्लीज़ ज़रूर शेयर करना। Okay okay, thank you guys.